दोस्तों, हम लोग अलग अलग बैंकों के कार्ड यूज करते हैं और कार्ड यूज करते हैं तो हमें लगता है कि हमें किस बैंक में सबसे अच्छा रिवार्ड पॉइंट वैल्यू मिलेगा। जैसे कि जो रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू है वो ज़्यादा रहेगा, किस बैंक में रहेगा, किस कार्ड में रहेगा और आपको सही कार्ड चुनाव कैसे करना है अगर आप रिवार्ड पॉइंट या कैशबैक चाहते हैं। आप अगर शॉपिंग करते हैं तो शॉपिंग करने के साथ साथ आपको बेनिफिट प्राप्त हो, ये सारा डिटेल्स आपको हम इस video में बताने वाले हैं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों, हमारे इंडिया में लोग अलग अलग बैंकों के कार्ड यूज करते हैं। कोई एस बी I use करता है, कोई एच डी एफ सी use करता है, कोई एक्सिस यूज करता है। तो अलग अलग बैंक के लोग Credit Card यूज करते हैं। यहाँ पे दोस्तों अलग अलग बैंक अलग अलग टाइप के रिवार्ड पॉइंट देते हैं। आप देखते हैं कोई कोई बैंक जो है आपको 2000 रिवार्ड पॉइंट, जैसे एस बी I में सिंपली Credit Card है जो कि 2000 रिवार्ड पॉइंट पे 500 रुपये का आपको वाउचर देता है। और कोई कोई ऐसे जो बैंक हैं जो अपने Credit Card में रिवार्ड पॉइंट के बदले आपको सामान कुछ परचेस करने के लिए, जैसे आर बी एल बैंक का कार्ड हो गया तो कोटक बैंक में रिचार्ज अलग अलग टाइप के सब मिलते हैं। बट दोस्तों, मेरा 10 से 11 साल 12 साल का एक्सपीरियंस, मैं काफ़ी सारे कार्ड यूज किया, हर वो कार्ड को मैंने यूज किया, हर वो कार्ड में रिवार्ड पॉइंट मैंने रिडीम किया। बट मेरे को सबसे, मुझे लगता है कि इंडिया में इससे अच्छा कार्ड नहीं आ पाएगा। अगर इससे अच्छा कार्ड अगर आ भी जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों, ये है एच डी एफ सी बैंक का मिलेनिया Credit Card. दोस्तों, मैं इस कार्ड को करीबन 3-4 साल से यूज कर रहा हूँ और करीबन 3-4 साल में अब तक मैं कम से ना कम जो है 80 से 90 हज़ार 1 लाख के समथिंग मैं इससे ओनली रिवार्ड पॉइंट अर्न कर चुका हूँ इस Credit Card से। सोचिए, और शॉपिंग नॉर्मल, कोई हाई शॉपिंग नहीं। खास बात क्या है ये मैं आपको बता दूं, एक रिवार्ड पॉइंट वैल्यू 1 रुपये। अगर दोस्तों आप महीने में या आप 1-2 महीने में अगर मान लो 10 से 15 हज़ार रुपये का शॉपिंग कर लेते हैं, 5 से 700 अगर आपको रिवार्ड पॉइंट मिल गया तो तुरंत ही आप 500 से कम रिवार्ड पॉइंट नहीं रिडीम कर सकते। पहले 2000 के ऊपर था, अब जो है 500 कर दिया गया है। तो 500 रिवार्ड पॉइंट अगर आप रिडीम करते हैं, आपको एक रुपये बराबर एक रिवार्ड पॉइंट बराबर 1 रुपये मिलेगा, 500 रिवार्ड पॉइंट का आपका 500 रुपये मिलेगा। क्योंकि अभी तक के लिए मुझे कोई ऐसा कार्ड नहीं दिखा जो एक रुपये, सॉरी, एक रिवार्ड पॉइंट का एक रुपये, एक, एक रुपये हमको दे सके। तो अगर आपके पास कोई ऐसा कार्ड है तो आप मुझे नाम और डिटेल शेयर करना, जो कि मैं आप लोग पे वीडियो बना सकूं। दोस्तों, अगर आप चुनाव करना चाहते हैं, अगर आपको चाहिए ऐसा Credit Card तो आप ये एच डी एफ सी बैंक का मिलेनिया कार्ड ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि देखो मेरा ये मास्टर कार्ड है, अपडेट होके फिर से मास्टर कार्ड ही आया, जिसका जो कार्ड रहता है, जो वेरिएंट रहता है, बैंक वही भेजता है। तो किसी किसी का वीज़ा भी आ गया था, मैं इसे यूज करता हूँ। और मैं काफ़ी हद तक इस कार्ड से हैप्पी इसलिए हूँ कि अगर आप एक लाख के ऊपर अगर, अगर आप ट्रांजेक्शन कर लेते हैं तो ये आपका ज्वाइनिंग फीस जो हज़ार रुपये के समथिंग लग रहा है वो माफ़ कर दिए जाते हैं। बहुत अच्छी बात है और रिवार्ड पॉइंट अलग से मिलते हैं। तो आप बताना कि आपको ये कार्ड कैसा लग रहा है और इस कार्ड के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी और भी कार्ड हैं, अगर आपको ओनली कैशबैक रिवार्ड पॉइंट ही चाहिए तो आप इसमें जा सकते हैं। मुझे रिगालिया कार्ड के लिए अपग्रेड करने का ऑप्शन आया, मैंने बैंक को मना कर दिया, मुझे नहीं करना है। कौन जाएगा इतना हाई ज्वाइनिंग फीस देने के लिए, मुझे नहीं चाहिए। मैं इससे हैप्पी हूँ। और अगर मैं कभी भी ट्रांजेक्शन करता हूँ तो रिवार्ड पॉइंट मुझे भर भर के मिलते हैं, मैंने आपको बता भी दिया अब तक। तो काफ़ी बेस्ट लगा मुझे सभी Credit Card में। मेरे पास ये सारे कार्ड हैं जो कि शायद एक आध बैंक ही बाकी होगा, बाकी सभी मेरे पास कार्ड हैं, जो कि कुछ कार्ड मैंने यहाँ पर डोर में रखे हैं, जो कि मुझे सबसे बेस्ट ये लगा। तो आप बताना आपको कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, उसमें शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।